हेलो एवरीवन, आज है फोर्टीन अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मुक्का प्रोटीन के बारे में। फोर्टी फोर रुपीज़ का शेयर है, आज चार परसेंट की गिरावट है और कल भी यहाँ पर मेजर फॉल आया था, कल पाँच परसेंट की गिरावट थी। आज बाजार जस्ट अभी खुला है और चार परसेंट खुलते ही ये गिर चुका है। रिजल्ट्स इस कंपनी के आए हैं और उतने अच्छे नहीं है। कल इसके रिजल्ट्स भी आए थे, बात करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए फोर्टी फोर रुपीज़ का शेयर है और डेफिनेटली यहाँ पर साढ़े तीन परसेंट का डिक्लाइन आज ज़रूर देखने को मिला है। एक महीने में देखो तो ये लगातार गिरा है, फिफ्टी फोर रुपीज़ से लगातार गिरा है ये। और अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो करते हो तो जब ये पचास रुपये के ऊपर था तभी मैंने वीडियो बनाकर कहा था कि रिजल्ट्स जब तक ना आए तब तक खरीदारी यहाँ पर मत करना। और अभी जिस लेवल पे है ये महंगा लेवल है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप एक साल का इसका ग्राफ देखोगे तो पिछले एक साल में तकरीबन चार साढ़े चार परसेंट की तेज़ी भी दिखाई है। हालांकि एक साल पुराना ग्राफ इसका नहीं है, इसकी लिस्टिंग जो है वो इसी साल हुई है, ठीक है। और हालांकि अच्छा खासा सब्सक्राइब हुआ ज़रूर था, ये काफ़ी अच्छा इसको सब्सक्रिप्शन मिला था, लेकिन एक्सपेक्ट कर रहा था बाज़ार के तकरीबन सिक्सटी मतलब साठ रुपये के आसपास ये लिस्ट होगा, ऐसा बाज़ार एक्सपेक्ट कर रहा था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ठीक है। वो लिस्ट हुआ नहीं साठ रुपये के आसपास, बल्कि forty two forty three rupees के आसपास ये लिस्टिंग हुई थी इसकी। और उसके बाद लगातार गिरावट आई थी, तेज़ी आई एक दो दिन की, वापस लंबे समय तक गिरा और वापस ही जो मेजर तेज़ी यहाँ पर आई वो तीन ट्रेडिंग सेशन में तब आई जब बजट में इस कंपनीज को लेकर, इस सेक्टर को लेकर बड़ी अनाउंसमेंट हुई थी, जब बजट आया था तब। और अनाउंसमेंट थी कि जो श्रिम्प फार्मिंग है उसकी जो फिनांसिंग है उसको लेकर बहुत अच्छी अनाउंसमेंट हुई थी, और जिसको लेकर जो भी कंपनीज इस सेक्टर में थी सब ने तेज़ी दिखाई थी, चाहे वो मुक्का प्रोटीन हो, चाहे वो एपेक्स फूड हो, या फिर चाहे और कंपनीज हो, सब में तेज़ी आई थी, ठीक है। लेकिन बाद में हो क्या रहा है, लगातार ये गिर रहा है, लगातार ये गिर रहा है। और यहाँ पर अगर आज वॉल्यूम के बारे में देखोगे तो बारह लाख के आसपास का शेयर यहाँ पर ट्रेड होते नजर आए मुक्का प्रोटीन में। ऑल टाइम हाई फिफ्टी सिक्स रुपीज़ का था, इसका लो तकरीबन तीस रुपये का है। मार्केट कैप इसका एक हज़ार तीन सौ इकतीस करोड़ का इसका मार्केट कैप है। छोटी सी कंपनी है ये। और जहाँ तक देखा जाए इस कंपनी में तो according to money control user twenty five percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, थर्टी एट परसेंट लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ, और थर्टी सेवन परसेंट लोग कह रहे हैं होल्ड करो यहाँ पर। और जिस तरीके से अभी डाउनफॉल चल रहा है, मेरी तो यहाँ पर एक ही बात है कि भैया मत पड़ना, अभी मत पड़ना यहाँ पर। और जहाँ तक देखा जाए इस कंपनी में डिविडेंड, तो देखो अभी रिसेंटली कोई डिविडेंड पे आउट नहीं करेगा, क्योंकि अभी हाल फिलहाल की लिस्टिंग है और उतने बड़े प्रॉफिट्स भी नहीं कमा रही है कि ये आपको डिविडेंड भी पे करना स्टार्ट कर दे। कंपनी की अगर आप वेबसाइट पे चले जाओगे तो भैया जो इनका काम है वो जनरली फ़िश का काम है, ठीक है। जो फिशरीज़ होता है उसका काम है, हालांकि श्रिम्प सब कुछ आता है वहाँ पर, तो फ़िश मील हो गया, फ़िश ऑयल हो गया, फ़िश सोलेबल पेस्ट हो गया, सब कुछ काम है इनका। और इनकी जो प्रेजेंस है वो इंडिया में Karnataka, Maharashtra, Gujarat, even gulf countries में भी है, ओमान और बांग्लादेश में भी आपको इनकी अवेलेबिलिटी मतलब देखने को मिल रही है। और कंपनी देखा जाए तो अच्छी बात है, कोई अच्छा कर रही है, कोई बुरा नहीं कर रही है।
लेकिन बहुत हाल फिलहाल की इसकी जो लिस्टिंग है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डेटा इसका अवेलेबल नहीं है और यही वजह है कि अब तक मैंने इसको अवॉइड करने की ही बात करी है। जितने भी वीडियोस मेरे थे मैंने हर में इसको अवॉइड करने की बात करी है। हालांकि मैंने ये ज़रूर कहा था कि तीस रुपये के आसपास अगर जाए तो ख़रीदारी कर सकते हो, हालांकि वहाँ पर गया भी था और, और एक अच्छी तेज़ी उसके बाद दिखाई भी है। और अगेन मैं कहूँगा कि मैं यहाँ पर जो है ख़रीदारी की जहाँ तक बात आती है तब करो जब सस्ता मिल रहा हो। हालांकि अगर आप वैल्यूएशन देखोगे तो देखो 19 का पी है, जो कि सेक्टर पी 54 के मुकाबले काफ़ी सस्ता लगेगा आपको, ठीक है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा बहुत ज़्यादा इसका डेटा अवेलेबल नहीं है। जब भी कोई कंपनी की रिसेंट लिस्टिंग होती है वो तब होती है जब पिछले कुछ क्वार्टर में, पिछले कुछ सालों में वो अच्छा कर लेते हैं, ठीक है, तो लिस्टिंग करवा देते हैं मतलब ताकि अच्छा लिस्टिंग गेन मिल जाए। यहाँ पर अभी जो नंबर्स आए हैं वो क्लियर पिक्चर शो कर रहा है कि देखो जब लिस्टिंग करवाई थी इन्होंने तब इनके जो रेवेन्यूज़ थे वो 340 करोड़, ठीक है, 524 करोड़ तक के रेवेन्यू थे क्वार्टरली अगर आप देखोगे तो। प्रॉफिट था 28 करोड़, 10 करोड़, 27 करोड़। और अभी क्या हुआ, अब तक का सबसे लोवेस्ट रेवेन्यू इन्होंने रिपोर्ट करा है जून क्वार्टर में, 175 करोड़ का रेवेन्यू, जो कि भैया इतने क्वार्टर में कभी नहीं था। इवन 400 करोड़ तक के रेवेन्यू कर रहा था ये पिछले साल तक, इवन 2022 में भी। तो यहाँ पर बहुत कम रेवेन्यू रह गया, 175 करोड़ का रेवेन्यू, और प्रॉफिट सिर्फ 4 करोड़ का इनका प्रॉफिट है। तो प्रॉफिट वाइज भी देखोगे, हालांकि पिछले साल से अगर आप कंपेयर करते हो तो कहीं ना कहीं प्रॉफिट ज़्यादा है, लेकिन रेवेन्यू में अगर आप देखोगे तो बहुत हद तक गिरावट आ रही है। अगर आप जून क्वार्टर देखते हो तो वाकई में अब तक के सबसे लोवेस्ट नंबर रिपोर्ट करे इन्होंने, जो कि अच्छा साइन नहीं है इस कंपनी का। और यही वजह है कि आज गिरावट देखने को मिली, हालांकि बहुत कम गिरावट है, मैं वो कोई बहुत बड़े फॉल एक्सपेक्ट कर रहा था। हालांकि अगर आप देखोगे तो कल ऑलरेडी इसने बहुत बड़ी गिरावट दिखा दी थी, तो इसलिए शायद थोड़ी सी गिरावट कम नज़र आई है। जहाँ तक शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर की होल्डिंग 73.33% की है और एक भी शेयर गिरवी नहीं है। म्यूचुअल फंड के पास कुछ भी नहीं है यहाँ पर। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन 2.50% का स्टेक लेकर बैठे हुए हैं। एफ आईज 5.08% पर है और जो अदर पार्टीज़ है वो 19.09% का स्टेक उनके पास है, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर यहाँ पर देखो तो 17.45% पर है। तो बहुत बड़ी क्वांटिटी कह सकते हैं कि रिटेल इन्वेस्टर लेकर बैठे हुए हैं। अदर पार्टीज 1.64% का स्टेक उनके पास है। देखिए ओवरऑल अगर मैं बात करने जाऊँ Mukka Proteins के बारे में तो अगेन कंपनी ख़राब नहीं है, लेकिन जैसे कि मैंने कहा इसकी लिस्टिंग बहुत रिसेंट है, डेटा बहुत ज़्यादा इसका अवेलेबल नहीं है, इसीलिए बहुत जल्दी ट्रस्ट करना इसके ऊपर थोड़ा सा मुश-, मतलब मुश्किल हो रहा है, खास करके तब जब वो एक हाई प्राइस पे ट्रेड कर रहा हो। अगर वो लो प्राइस पे मिलता है, जैसे कि तीस रुपये के आसपास था, तब मौके बन सकते हैं। इसके जो अट्ठाईस रुपये का लिस्टिंग, सॉरी इनका जो आईपीओ प्राइस है वो अट्ठाईस रुपये का था, ठीक है। तो मैंने कहा था कि तीस रुपये के आसपास मौक-, जो खरीदारी के मौके बन सकते हैं और तीस से पैंतीस रुपये के आसपास। तो अभी भी मुझे लगता है कि यहाँ से जो फॉल शुरू हुआ है, अगर आप आने वाले कुछ महीनों में देखोगे तो शायद हो सकता है कि ये जा सकता है नीचे की तरफ। हालांकि लॉन्ग टर्म का आउटलुक अगर मैं देखूंगा तो मुझे अच्छा लगेगा इसका। मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म में यहाँ पर तेज़ी लौटनी चाहिए, क्योंकि जो बिजनेस है, जो सेक्टर है, वो अच्छा लगता है मुझे। जो भी कंपनीज इस सेक्टर में है, बहुत सारी कंपनी अच्छा कर रही है, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म के लिहाज से मुझे कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं लगती है। लेकिन शॉर्ट टर्म के लिहाज से अगर आप देखोगे तो जो फॉल यहाँ पर क्रिएट हुआ है वो अभी भी कंटिन्यू है और एक दो दिन की तेज़ी अगर बीच में आएगी तो मैं उस तो मैं उस पर भरोसा नहीं करूँगा। एक अच्छा सपोर्ट बनना चाहिए, एक अच्छा बेस बनना चाहिए। जब तक वो नहीं बनता है तब तक मैं एक ही चीज़ कहूँगा, दूर बैठो, तमाशा देखो, जल्दबाजी मत करना यहाँ पर। अगेन ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं है। ये वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और मुक्का प्रोटीन के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.